Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है। Akshay Kumar की फिल्म PAD MAN का ट्रेलर रिलीज हो गया है। डायरेक्टर are Balki के निर्देशन में बनी ये फिल्म 26 जनवरी 2018 को रिलीज होगी। 50 साल के Akshay Kumar के लुक की बात करें तो पिछले 26 साल में उनमें काफी चेंज देखने को मिलता है। 1991 में आई फिल्म सौगंध से बॉलीवुड में डेब्यू करने वाले अक्षय अपने करियर के शुरुआती दौर में काफी दुबले दिखते थे और उनके बाल भी लंबे हुआ करते थे। हालांकि समय के साथ उनके लुक में काफी चेंज देखने को मिला। Akshay Kumar का जन्म 9 सितंबर 1967 को अमृतसर में हुआ था। Akshay Kumar का असली नाम Rajiv Hari Om Bhatia है। दिल्ली के चांदनी चौक में बचपन गुजारने के बाद अक्षय मुंबई आए और डॉन बॉस्को स्कूल और गुरु नानक खालसा कॉलेज में पढ़ाई की। बता दें, अक्षय ब्रूस ली के दीवाने थे। वो बचपन से मार्शल आर्ट सीखना चाहते थे। जब उन्होंने ये बात अपने पापा को बताई तो उनके पापा ने लोन लेकर उन्हें कुछ पैसे दिए और बैंकॉक भेज दिया। बैंकॉक में रोजी रोटी के लिए पैसों की जरूरत थी, लिहाजा अक्षय ने वहां के एक होटल में वेटर का काम करना शुरू कर दिया। यही नहीं, इसके साथ ही वो वहां स्ट्रीट फाइट्स भी लड़ते थे। बैंकॉक में कुछ समय रहने के बाद वे मुंबई लौट आए और बच्चों को मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग देने लगे। उनके एक स्टूडेंट ने उन्हें मॉडलिंग की सलाह दी। शुरुआती दौर में अक्षय के पास पैसे नहीं हुआ करते थे और वे पोर्टफोलियो के लिए फोटोज तक शूट नहीं करवा पाते थे, इसलिए उन्होंने फोटोग्राफर जय सेठ को बिना किसी सैलरी के असिस्ट करना शुरू किया था, इस उम्मीद पर कि कभी जय उनके फोटोज भी क्लिक करेंगे। और एक दिन ऐसा आया जब जय ने उनके फोटोज क्लिक किए। Akshay Kumar ने साल 1991 में फिल्म सौगंध से बॉलीवुड में एंट्री की। इस फिल्म में दुबले पतले अक्षय के बड़े बड़े बाल थे। उन दिनों फिल्मों में बड़े बालों का फैशन भी था, लेकिन जैसे जैसे अक्षय का फिल्मी सफर आगे बढ़ा, उनके लुक में भी बदलाव आता चला गया। कभी स्क्रीन पर उनके बाल छोटे हुए तो कभी बड़े हो गए, कभी वे चोटी में नजर आए तो कभी जीरो हेयर स्टाइल में भी दिखे, कभी पगड़ी तो कभी स्टाइलिश मूंछ तो कभी बड़ी हुई दाढ़ी में भी दिखे। Akshay Kumar ने बतौर एक्शन हीरो इंडस्ट्री में डेब्यू किया था। अपनी शुरुआती फिल्मों जैसे खिलाड़ी, मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी, सबसे बड़ा खिलाड़ी, वक्त हमारा है, मोहरा में वे एक्शन करते नजर आए थे। इसके बाद उन्होंने कॉमेडी में भी हाथ आजमाया। उन्होंने मुझसे शादी करोगी, गरम मसाला, फिर हेरा फेरी, हाउसफुल जैसी फिल्मों में कॉमेडी की। ऑडियंस ने उन्हें बतौर कॉमेडी एक्टर भी पसंद किया। पिछले कुछ सालों से वे सोशल कॉज पर आधारित फिल्मों में भी काम कर रहे हैं। उन्होंने एरा लिप, टॉयलेट एक प्रेम कथा जैसी सामाजिक सरोकार वाली फिल्मों में काम किया। उनकी अपकमिंग फिल्म PAD MAN भी सामाजिक मुद्दे पर आधारित फिल्म है।